हेलो फ्रेंड्स वेलकम तू मैं चैनल कुएक इंग्लिश गुरू और आज का हमारा टॉपिक है वही पुराना आर्टिकल ए एंदा आज मैं इसका आपके लिए सेकिंड पार्ट लेकर आई हूँ फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको इजी पॉइंट्स बतायते हैं आज मैं कम्प्रिशन लेविल के जो एक्जाम होते हैं उनमें जो कॉस्चन पूछे जाते हैं बहुत ही इंपोर्टन पार्ट है आपको इसका एक भी पॉइंट मिस नहीं करना है और कॉपी पैंसल लेकर जरूर बैठिएगा जिससे के कहीं आपको कोई पॉइंट समझवें नहीं आ रहा है तो तुरंट आप उसको नोट कर ले आज की वीडियो बहुत ही इंपोर्टन सावित होने वाली है आपके लिए इसलिए बने रहे हैं मेरे साथ चलिए आगे सुर आपके जो एंड लगता है वो बीफोर बॉविल्स आप लोग मेरी लास्ट वीडियो में पहचानी गए होंगे कौन से बॉविल्स होते हैं कौन से वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनके पीछे एंड लगता है और ए बीफोर कॉंसोनेंट यानि बीटू जैड इन फाइव वर्स को छोड़ कर जितने भी वर्स होते हैं उनका जो फर्स्ट वर्ड यूज होता है उनमें हम ए यूज करते हैं आज अब हम इंपोर्टेंट रूल्स की बाद करते हैं जिनसे एक्जाम में इरर्स आती हैं देखिए रूल नमबर फर्स्ट हमारा अनकांटेवल नाउन के साथ ए नहीं लगता है अब आप लोग पूछ रहोंगे कि अनकांटेवल नाउन होते कौन से हैं अनकांटेवल अनकांटेवल मीन्स जिनको हम कांट नहीं कर सकते यानि गिन नहीं सकते अपनी फिंगर पर जिनको हम नहीं गिन सकते वो सब हमारे अनकांटेवल नाउन होते हैं जैस और भी काफी आते हैं, मैं आगे इनकी भी लिष्ट लेकर आऊंगे आपके लिए, अभी देखिए जैसे कि water, पानी को हम अपनी finger पर count नहीं कर सकते, milk, दूद को भी हम count नहीं कर सकते, cold drink, cold drink को भी हम count नहीं कर सकते, और paper, paper को हम count नहीं कर सकते, जिस तरीके से वो दिया होता ह देखिए, इसका एक example लेकर आई हूँ, example पढ़ने के बाद आपको यह बहुत ही, जो rules है, वो बहुत ही easy लगेगा और आपको अच्छे से clear भी हो जाएगा, और यह भी पता चल जाएगा, कि एक्जाम में किस तरीकी से आता, देखिए राजेस came here and bag me a paper, राजेस यहां आया और उसने मुझे एक paper दिया, आप इस तरीके सी sentence पढ़ोगे तो आपको यह समझ में नहीं आएगा, आपको यह लगेगा ही नहीं कि इसमें कहीं errors है, लेकिन अगर आपको rules मालूम होंगे, तो आपको पता चल जाएगा, कि हाँ, इसमे नहीं लगता है, तो आप तुरंत टिक कर दोगे, कि जो third part है, C part है, उसका errors का वो wrong है, क्योंकि paper के आगे कभी भी error, वो A नहीं लगता है, ओके next rules मैं आपको और समझा रही हूं, देखिए, इसको सभी लोग अच्छे से note कर रहे हैं, rules number हमारा first complete हो चुका है, आप देखिए मैं लेकर आईए, rules number second, अगर कोई भी बर्व, बर्व नाउन की तरहे काम करती है, तो उस बर्व के आगे हम A N लगाते हैं, अब आपको यह जानना होगा कि बर्व कौन कौन सी होती है, आपको यह पता होना चाहिए कि हमारी कौन सी बर्व है और कौन सी नाउन है, यह आप पीछे ना सब्द लगा होता है, क्या सब्द लगा होता है, ना सब्द ध्यान से सुनिये गा, यह बहुत important point और आपको in future कभी भी किसी से भी पूछने की ज़ dick कि, बर्व कौनिसी होती है जिन सब्धों के पीझे ना सब्द लगा होता है क्या सब्द लगा होता है? ना वो सब हमारी verbs के अंतरगत आते हैं किस के अंतरगत? verbs देखिए जैसे कि ENJAMBLE दिया है खाना, पीना, उठना, सोना, रोना, धोना, आना, जाना ये सारी verbs होती है हमारी उठना, बैठना, रोना, दोना, सोना, जागना, आना, खाना, पीना, उठना, रोना, रुलाना, सोना तो इन सब को जिन के पीछे ना सब्द लगा होता है क्या सब्द लगा होता है? ना ये सारी हमारी verbs के अंतरगत आती है और अगर इनी वर्ब्स को नाउन की तरह यूज किया जाए यानि वो वर्ब्स होकर भी वर्ब्स का काम ना करें नाउन का काम करें तो उनके पीछे ए यूज होता है देखी कैसे यह बहुत ही important rules है और mostly errors इसमें से आती हैं आपको यह rules note कर लेना है देखे इन डेट पार्टी उस पार्टी में उसने मुझे एक ड्रिंक ओफर की उसने ओफर की ए ड्रिंक से मीन यहाँ पर हमारी वर्ब नहीं है इसके लगा है ए ड्रिंक इसके आगे क्या लगा हुआ है ए तो यानि उसने मुझे ए ड्रिंक A drink यानि cold drink हो सकती है B.I. हो सकती है कोई भी beverage यानि पेफदार उसने मुझे drink ओफर की उस party में तो यहाँ पर हमारे उल्रेडी क्या लगा होगा है A अगर यहाँ पर A नहीं लगा होता तो यह B part रॉंग होता क्योंकि एक सेंटेंस में दो दो वर्व एक साथ इस तरीके से नहीं आ सकती तो आपको यह पता होना चाहिए कि यह drink हमारा क्या है यहाँ पर नाउन वो बर्व है लेकिन नाउन का काम कर रहा है यह बहुत important rules है और यह एक्जाम मेर जरूर इससे question आता है इसलिए आपको यह rules जितने भी आज मैंने बताए donor rules बहुत important है और countable noun और uncountable noun जो भी है मैं इनकी एक चार्ट आपके लिए लेकर आने बाने हैं मेरी next वीडियो में article की third part में इसलिए मेरा third part देखना मत भूलिएगा और वीडियो अगर पसंद आया तो इसको प्लीज लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरू कीजिए थैंक यू